नमस्कार, ये AKASHVANI है। अभी आप दिनेश कुमार सिंह से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, वीर बाल दिवस मनाने के साथ ही देश की आजादी के अमृतकाल में नए अध्याय का आरंभ हुआ। भारतीय नौसेना के बेड़े में नवीनतम स्टील्थ गाइडेड मिसाइल युद्ध विध्वंसक युद्ध पोत इम्फाल शामिल। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन तमिलनाडु में बाढ़ प्रभावित थूथुकुडी जिले का करेंगी दौरा और करेंगी समीक्षा। उत्तर भारत में घना कोहरा, तापमान में गिरावट दर्ज। राष्ट्रीय महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप क्वार्टर फाइनल में हरियाणा की मनीषा मोन ने मिजोरम की टीसी लालरे मुरुति को हराया। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वीर बाल दिवस मनाने के साथ ही देश की आजादी के अमृतकाल में नए अध्याय का आरंभ हुआ है। नई दिल्ली के भारत मंडपम में वीर बाल दिवस कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि ऐसे समय में जब विश्व विभिन्न चुनौतियों से जूझ रहा है, तब भारत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। उन्होंने कहा कि अर्थशास्त्र हो, विज्ञान, शोध, खेल या नीतिगत मामले, हर मोर्चे पर भारत नई बुलंदियां हासिल करने का प्रयास कर रहा है। उन्होंने कहा कि यह भारत का समय है। प्रधानमंत्री ने कहा कि पहली बार वीर बाल दिवस पिछले वर्ष 26 दिसंबर को मनाया गया था। उन्होंने यह भी कहा कि वीर बाल दिवस देश की रक्षा के लिए कुछ भी कर गुजरने के जज्बे का प्रतीक है। वीर बाल दिवस श्री गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों साहिबजादा बाबा जोरावर सिंह जी और बाबा फतेह सिंह जी की शहादत की याद में मनाया जाता है। गुरु गोविंद सिंह जी के प्रकाश पर्व के अवसर पर पिछले वर्ष फरवरी में जनवरी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रत्येक वर्ष 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाने की घोषणा की थी। इस अवसर पर सरकार देश भर में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित कर रही है, जिसमें नागरिकों, विशेष रूप से युवाओं और बच्चों को साहिबजादाओं के अदम्य साहस की कहानी के बारे में जानकारी दी जा रही है। इस अवसर पर देश भर के स्कूलों और बच्चों की देखभाल करने वाली संस्थाओं में साहिबजादाओं के जीवन और उनके त्याग के बारे में डिजिटल प्रदर्शनी लगाई गई है। इसके अतिरिक्त प्रदर्शनी जैसी विभिन्न ऑनलाइन प्रतियोगिताएं भी माई भारत गॉव पोर्टल पर आयोजित की जा रही है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज पूरे विश्व में भारत की पहचान ऐसे देश के रूप में बनी है जहां अवसर ही अवसर हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि भारतीय अर्थव्यवस्था विज्ञान, शोध, खेल और कूटनीति की वैश्विक समस्याओं को सुलझाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। श्री मोदी ने लाल किले से किए गए अपने उस आह्वान को भी दोहराया, यही वह समय है, यही समय है, सही समय है। प्रधानमंत्री ने युवाओं को अपने स्वास्थ्य को शीर्ष प्राथमिकता देने की सलाह दी, क्योंकि यह जीवन में इच्छित परिणामों को हासिल करने के लिए अत्यंत आवश्यक है।
केंद्र सरकार मौसम के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए पंचायत स्तर पर बहुत जल्द मौसम संबंधी सेवाएँ शुरू करेंगी। केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्री किरेन रिजिजू ने आज नई दिल्ली में भारतीय मौसम विभाग के एक सौ पचासवें वर्ष के अवसर पर लोगों का अनावरण करते हुए ये जानकारी दी। उन्होंने कहा कि भविष्य में मौसम विभाग की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। श्री रिजिजू ने कहा कि भारत को 2047 तक विकसित देश बनाने के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने एक विजन डॉक्यूमेंट तैयार किया है। श्री रिजिजू के विकास को सुनिश्चित करने के लिए विज्ञान को उच्च प्राथमिकता देने की ज़रूरत पर बल दिया। भारत की वैश्विक नेतृत्व के बारे में श्री रिजिजू ने कहा कि भविष्य में देश मौसम संबंधी अध्ययन के लिए क्षेत्र में अग्रणी भूमिका निभाएगा। भारतीय लेखा परीक्षा तथा लेखा सेवा, भारतीय राजस्व सेवा, भारतीय सांख्यिकी सेवा के परिवीक्षाधीन अधिकारियों ने राष्ट्रपति भवन में आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। इस अवसर पर राष्ट्रपति ने कहा कि शासन प्रणाली में महत्वपूर्ण पदों पर रहते हुए लोक सेवा उन्हें देश की सेवा का अवसर प्रदान करेगी। उन्होंने कहा कि वे अपने क्षेत्रों में नवाचार, बुद्धिमत्तापूर्ण और नागरिक केंद्रित कार्यप्रणाली से भारत के विकास की यात्रा में अपार योगदान दे सकते हैं। राष्ट्रपति ने उन्हें यह याद करने की सलाह दी कि उनके कामकाज और निर्णयों का असर सभी नागरिकों के जीवन पर पड़ेगा। देश में पिछले 24 घंटों के दौरान कुल 116 कोविड के मामले सामने आए हैं और इस दौरान तीन रोगियों की मौत हुई है तथा दो सौ तिरानवे रोगी ठीक हुए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार वर्तमान में 4170 कोविड रोगियों का इलाज चल रहा है। केंद्र सरकार ने कहा कि स्टार्टअप ने विभिन्न क्षेत्रों में 12 लाख से अधिक लोगों को रोज़गार के अवसर मुहैया कराए हैं। देश में रोज़गार के अवसर एक लाख चौदह हज़ार स्टार्टअप के माध्यम से प्रदान किए गए हैं। केंद्रीय वाणिज्य उद्योग मंत्रालय ने एक वक्तव्य में बताया है कि भारत इस वर्ष वैश्विक नवाचार इंडेक्स में चालीसवें पायदान पर पहुँच गया है, जबकि 2015 में भारत इक्यासीवें स्थान पर था। मेक इन इंडिया अभियान के दूसरे चरण में भारत को विश्व में विनिर्माण का केंद्र बनाने के लिए 27 विभिन्न क्षेत्रों पर ध्यान दिया जा रहा है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने तमिलनाडु में बाढ़ प्रभावित थूथुकुडी ज़िले का दौरा कर स्थिति का समीक्षा कर रही हैं। केंद्रीय वित्त मंत्री थूथुकुडी के जिला प्रशासन के साथ समीक्षा बैठक भी की। विकसित भारत संकल्प यात्रा सुशासन को आम लोगों तक पहुँचा रही है। अरुणाचल प्रदेश में विकसित भारत संकल्प यात्रा ऐसा महत्वपूर्ण माध्यम बन चुकी है, जिसके ज़रिए विभिन्न प्रमुख सरकारी योजनाएँ लाभार्थियों तक पहुंचाई जा रही हैं और यह सुनिश्चित किया जा रहा है लोगों को उन्नत उसका लाभ शत प्रतिशत मिले।
केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने आज जम्मू कश्मीर के सभी जिलों के लगभग ढाई सौ स्कूली छात्रों के एक प्रतिनिधिमंडल से मुलाकात की। ये छात्र आजकल नई दिल्ली की यात्रा पर आए हुए हैं। केंद्र सरकार के वतन को जानो युवा आदान प्रदान कार्यक्रम 2023 के अंतर्गत ये छात्र जयपुर, अजमेर और नई दिल्ली की यात्रा कर रहे हैं। एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना से इस यात्रा का उद्देश्य जम्मू कश्मीर के युवाओं को देश की सांस्कृतिक और सामाजिक विविधता से अवगत कराना है। इस अवसर पर डॉक्टर सिंह ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जम्मू कश्मीर में उल्लेखनीय बदलाव आया है। उन्होंने कहा कि प्रशासनिक समर्थन, आधारभूत ढांचे में सुधार और युवाओं को ज़्यादा से ज़्यादा प्राथमिकता देने के कारण ये बदलाव आया है। केंद्रीय मंत्री और भारतीय जनता पार्टी की तेलंगाना इकाई के अध्यक्ष जी किशन रेड्डी ने कहा है कि पार्टी आगामी लोकसभा चुनाव अपने बलबूते पर लड़ेगी। पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने कहा कि भाजपा भारत राष्ट्र समिति, बीआरएस और कांग्रेस दोनों दलों को कड़ी टक्कर देगी। श्री रेड्डी ने विश्वास व्यक्त किया कि पार्टी लोकसभा चुनाव में शानदार जीत हासिल करेगी। उन्होंने कहा कि राज्य भाजपा ने हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव में कई सबक सीखे हैं। पार्टी केंद्र सरकार की योजनाओं को लोगों तक पहुंचाएगी। उन्होंने कहा कि भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा अगले सप्ताह हैदराबाद आएँगे। इससे पहले श्री किशन रेड्डी ने हैदराबाद के अमीरपेट में गुरुद्वारा साहब में अरदास किया। भारतीय नौसेना के विस्फोटक आयुधरोधी दल ने कल मुंबई बंदरगाह पहुँचने पर व्यावसायिक जहाज़ एमवी केम प्लूटो का गहन निरीक्षण किया। दो दिन पहले इस जहाज़ पर अरब सागर में भारत के पश्चिमी तट के नज़दीक उस समय ड्रोन से हमला हुआ था, जब यह न्यू मैंगलोर बंदरगाह की ओर जा रहा था। नोएडा में राष्ट्रीय महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप के क्वार्टर फाइनल में हरियाणा की मनीषा मौन ने मिजोरम की टीसी लालरे मुरुति को पाँच शून्य से हराकर सेमीफाइनल में प्रवेश किया। सेमीफाइनल में मनीषा का मुकाबला पंजाब की सिमरनजीत कौर से होगा। एक अन्य क्वार्टर फाइनल मुकाबले में 60 किलोग्राम भार वर्ग में सेना की जेस्चिन जम्बोरिया ने महाराष्ट्र की पूनम कैटवास को हराया। सेमीफाइनल में जैस्मिन का सामना हिमाचल प्रदेश की मेनका देवी से होगा। मिस्र में इजराइल और हमास के बीच युद्ध रोकने के लिए तीन चरणों वाली योजना का प्रस्ताव रखा है। इससे पहले चरण में इजराइल को एक से दो सप्ताह के लिए सैन्य कार्रवाई रोकनी होगी ताकि हमास महिलाओं और बुज़ुर्गों सहित 40 बंधकों को रिहा कर सके। दूसरे चरण में हमास और इजराइल के बीच बंधकों के शवों का अदला बदली के लिए समझौता शामिल है। और तीसरे चरण में होने वाले समझौते के तहत इजराइल 6000 फिलिस्तीनी कैदियों को अपनी जेलों से रिहा करेगा, जिसके बदले में हमास इजरायली सैनिकों और बंधकों को छोड़ेगा।
पिछले सप्ताह हमास ने कहा था कि फिलिस्तीनी पक्ष कैदियों के अदला बदली के संबंध में तब तक किसी बातचीत के लिए सहमत नहीं है, जब तक इजराइल गजा में सैन्य कार्रवाई बंद नहीं करता। पाकिस्तान में चुनाव आयोग ने 24 न्यायाधीशों के अपीली ट्रिब्यूनल की नियुक्ति की अधिसूचना जारी की है। ये अपीली ट्रिब्यूनल अगले वर्ष 8 फरवरी को होने वाले आम चुनाव के लिए उम्मीदवारों के नामांकन पत्रों को स्वीकार या नामंजूर करने से जुड़ी शिकायतों का निपटारा करेगा। इसी के साथ समाचार बुलेटिन समाप्त हुए। नमस्कार।